साथ्यों एक एक एक्स्प्रेस में कितने प्रकार के कामों को आउसर्द का जन्म दे देता है साथ्यों डबन इंजिने की सरकार में आज यूपी जीस तरह आधुनिक हो रहा है ये वाकई अभुद्पूर्वा है जिस यूपी में जरा याद रखना दोस्तों मैं जो कह रहा हूं याद रखोगे जिस यूपी में सर्यू नहर परियोजना का पुरा होने में चालिस साल लगे जीस यूपी में अरजुन डेम परियोजना को पुरा होने में बारा साल लगे उस यूपी में अब इन्फ्रास्टेक्टर पर इतनी गंबीरता से काम को हो रहा है कि उसने अच्छे अच्छे राज्यों को भी पीछे छोड़ दिया है दोस्तों रुको जरा सबर गरो और अब खबर बुंदेल खंड से करोडों रुपे खर्च करके बनाया गया बुंदेल खंड एक्स्प्रेस वे कल हुई तेज बारिश में जगा जगा से धस क्या है प्रधान मंत्री मोदी ने 16 जुलाई को ही चार दिन पहले इसका उद्खाटन क्या था अब इसकी गुंडवत्ता को लेकर तरह तरह के सवाल खड़े होने लगे हैं इस पर समाजवादी पार्टी इसे लेकर सबकार पर हमले बोल रही है अब यूपी की पहचान बदल रही है आपको गर्व होता है और नहीं होता है आप पूरा हिंदुस्तान यूपी के प्रती बड़े आच्छे भाव से देख रहा है आप आनन्द हो रहा है कि नहीं हो रहा है अगर हम करें तो करें क्या बोले तो बोले क्या वाह मोधी जी वाह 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 बर सिंपल बात है पुश्किर काम नहीं है क्यों आपने देश की जनता के साथ धोका किया परस्त नहीं होना चाहिए क्यों आपने परस्त नहीं होना चाहिए